नमस्कार दोस्तों, Krishna education and book review channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, रूस और यूक्रेन के बीच लगातार 41-42 दिनों से युद्ध जारी है और ये युद्ध थमने का नाम नहीं ले रहा है। इस युद्ध में अनेक निर्दोष लोग भी मारे गए हैं। रूस ने इस युद्ध में वैक्यूम बम, जिसे कि फादर ऑफ ऑल बम कहते हैं, यह एक प्रतिबंधित बम है, इसका प्रयोग किया है। इसके अलावा प्रतिबंधित क्लस्टर बमों का भी प्रयोग किया गया है। रूस वहाँ के स्कूलों, आम पब्लिक, आम जनता, हॉस्पिटल इत्यादि पर भी बम गिरा दे रहा है। मित्रों, रूस प्रतिबंधित बमों का प्रयोग तो कर ही रहा है, साथ ही रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन लगातार परमाणु हमले की धमकी दे रहे हैं, यानी परमाणु युद्ध की धमकी दे रहे हैं। मित्रों, पूरी दुनिया के पास लगभग 12,700 से भी अधिक परमाणु बम है और ये परमाणु बम हमारी पृथ्वी को कितनी बार ही खत्म करने के लिए काफ़ी है। दोस्तों, 1945 ईस्वी में 6 अगस्त के दिन Hiroshima पर परमाणु बम गिराया गया था। इसके बाद 9 अगस्त 1945 ईस्वी को Nagasaki में परमाणु बम गिराया गया था। जापान के इन दोनों जगहों पर परमाणु बम गिरने के कारण काफ़ी तबाही मची थी। मित्रों, इसके बाद से इन बमों का प्रयोग दोबारा अभी तक नहीं किया गया है। मित्रों, रूस यूक्रेन युद्ध में कई बार परमाणु हमले की धमकी दी जा चुकी है और परमाणु युद्ध होने की बात कही जा रही है। दोस्तों, ये युद्ध इतना विध्वंसक हो सकता है कि इससे कई पीढ़ियां तक बर्बाद हो सकती है। तो दोस्तों, आज के video में हम परमाणु बमों के बारे में जानेंगे, इसके पीछे के साइंस के बारे में जानेंगे, इनके ऊर्जा के सोर्स के बारे में जानेंगे और ये कितनी तबाही मचा सकती है इसके बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, video में आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को भी दबा दें ताकि आपको हमारी video मिलती रहे। मैं आपके लिए इसी तरह की video लाता रहता हूँ। मित्रों, परमाणु बम सामूहिक विनाश के ऐसे हथियार होते हैं जिनमें न्यूक्लियर एनर्जी का प्रयोग किया जाता है। परमाणु के न्यूक्लियस में जो न्यूक्लियर एनर्जी होती है उसका प्रयोग परमाणु हथियारों में किया जाता है। दोस्तों, हम परमाणु हथियारों के बारे में जानें इसके पहले हम परमाणुओं के बारे में जान लेते हैं, एटम के बारे में जान लेते हैं। मित्रों, हम सभी जानते हैं कि दुनिया में जितने भी पदार्थ होते हैं वो परमाणु और अणुओं से बने होते हैं। अणु परमाणु से मिलकर बने होते हैं। मित्रों, परमाणु पदार्थ के सबसे छोटे कण होते हैं जो तीन फंडामेंटल पार्टिकल से बने होते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन परमाणु के केंद्र में होते हैं, परमाणु के न्यूक्लियस में होते हैं और न्यूक्लियर फोर्स द्वारा बंधे होते हैं और इलेक्ट्रॉन परमाणु के चारों ओर चक्कर लगाते रहते हैं। दोस्तों, इसी न्यूक्लियस में न्यूक्लियर एनर्जी छिपी रहती है जो तबाही का कारण बनती है। मित्रों, परमाणु के न्यूक्लियस में जो एनर्जी होती है, जो ऊर्जा होती है, उसे निकालने के लिए हम दो तरीकों का प्रयोग करते हैं। एक न्यूक्लियर फिजन यानी नाभिकीय विखंडन और एक Nuclear fusion यानी नाभिकीय संलयन।
मित्रों, Nuclear fission से जब हम एनर्जी निकालते हैं और परमाणु के न्यूक्लियस को तोड़ देते हैं, उसको विखंडित कर देते हैं और इस प्रकार से भारी मात्रा में मास की क्षति होती है और इससे जो ऊर्जा निकलती है उसे हम एटम बम में प्रयोग करते हैं। और इस तकनीक का उपयोग यानी नाभिकीय विखंडन का उपयोग जिस बम में किया जाता है उसे परमाणु बम कहते हैं। उसी प्रकार हाइड्रोजन बम में हम दो हल्के एटम को आपस में संलयित करवाते हैं, उन्हें जबरदस्ती जोड़ते हैं और इससे भी भारी मात्रा में ऊर्जा निकलती है। इस तकनीक का उपयोग जिस बम में किया जाता है उसे हम हाइड्रोजन बम कहते हैं। अर्थात हम ये यहाँ आसानी से समझ सकते हैं दोस्तों कि न्यूक्लियस से एनर्जी निकालने का दो तरीका है, एक न्यूक्लियस को तोड़कर और दूसरा न्यूक्लियस को जोड़कर। तो, तो दोस्तों हम यहाँ Nuclear fission की बात करेंगे यानी नाभिकीय विखंडन की बात करेंगे। मित्रों, नाभिकीय विखंडन में ऐसे एलिमेंट को लिया जाता है जो रेडियो एक्टिव होते हैं, जैसे यूरेनियम, और इसके न्यूक्लियस पर न्यूट्रॉन के द्वारा बम्बार्ड किया जाता है, यानी न्यूट्रॉन के द्वारा एक विशेष तकनीक से प्रहार किया जाता है जिससे इसका न्यूक्लियस टूट जाता है और इसके न्यूक्लियस के टूटने से भारी मात्रा में ऊर्जा निकलती है और ऊर्जा निकलने के साथ साथ दो अलग अलग तत्वों का निर्माण भी होता है और फिर इससे तीन न्यूट्रॉन और निकलते हैं। ये तीन न्यूट्रॉन यूरेनियम के अगले तीन परमाणुओं के न्यूक्लियस पर प्रहार करते हैं, वहां भी यही क्रिया होती है और वहां से भी ऊर्जा निकलता है और फिर तीन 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 न्यूट्रॉन फिर निकलते हैं और ये न्यूट्रॉन फिर अपने आगे वाले परमाणुओं के न्यूक्लियस पर प्रहार करते हैं और ये क्रिया एक अनकंट्रोल्ड चेन रिएक्शन का रूप ले लेता है जिससे भारी मात्रा में ऊर्जा निकलती है और यही ऊर्जा विध्वंस और विनाश का कारण बनता है। दोस्तों, यहाँ एक बात ध्यान देने योग्य है कि यहाँ हम जिस एलिमेंट का प्रयोग करते हैं, जिस तत्व का प्रयोग करते हैं, वो रेडियो एक्टिव होना चाहिए, साथ ही उसका न्यूक्लियस टूटने में आसान भी होना चाहिए। इसके लिए हम उसके आइसोटोप्स का इस्तेमाल करते हैं, जैसे यूरेनियम के आइसोटोप्स का इस्तेमाल इसमें किया जाता है। मित्रों, आइसोटोप एक ही एलिमेंट के अलग अलग प्रजाति होते हैं। किसी भी एलिमेंट की परमाणु संख्या यानी प्रोटॉन की संख्या उस तत्व को निर्धारित करती है, वो तत्व उसके परमाणु संख्या के आधार पर ही कहलाता है। लेकिन जब मित्रों आइसोटोप किसी तत्व के दो या दो से अधिक रूप होते हैं, मित्रों आइसोटोप का अर्थ होता है एक ही तत्व लेकिन उसी तत्व के अलग अलग प्रजाति। दोस्तों, कोई भी तत्व में परमाणु संख्या तो निश्चित होती है, यानी उसके प्रोटॉन की संख्या निश्चित होती है, लेकिन न्यूट्रॉन की संख्या अलग अलग हो सकती है। जब भी न्यूट्रॉन की संख्या अलग अलग होती है तो तत्वों के अलग अलग आइसोटोप बनते हैं। यहाँ पर Nuclear fission के लिए, नाभिकीय विखंडन के लिए हम उस आइसोटोप का इस्तेमाल करते हैं जिसका न्यूक्लियस आसानी से टूट सके, यानी उसका न्यूक्लियस न्यूट्रॉन के टकराव से आसानी से टूट जाए।
इसके विपरीत दोस्तों, हम यहाँ Nuclear fusion में दो हल्के एटम्स को, दो हल्के परमाणुओं को आपस में जोड़ देते हैं या जोड़ते हैं, जिससे भारी मात्रा में ऊर्जा निकलती है। जैसे जैसे हाइड्रोजन और हाइड्रोजन मिलकर हीलियम बनाते हैं, यानी हाइड्रोजन के दो न्यूक्लियस को जब हम आपस में मिला देते हैं तो उससे हीलियम का निर्माण होता है और इससे भी भारी मात्रा में ऊर्जा निकलती है। इस क्रिया को Nuclear fusion कहते हैं। इसी क्रिया का उपयोग हाइड्रोजन बम में किया जाता है। मित्रों, इस क्रिया को करने के लिए या इस क्रिया को होने के लिए काफ़ी मात्रा में ऊर्जा की जरूरत होती है, काफ़ी मात्रा में टेम्परेचर की जरूरत होती है। इस टेम्परेचर को प्राप्त करने के लिए हमें पहले परमाणु विस्फोट करना पड़ता है, जिससे टेम्परेचर करोड़ों डिग्री सेल्सियस हो जाता है और Nuclear fusion के लिए आवश्यक ऊर्जा मिल जाती है। दोस्तों, सूर्य में भी Nuclear fusion से ही ऊर्जा मिलती है और ऊर्जा का स्रोत Nuclear fusion ही है सूर्य का। तो दोस्तों, आप समझ सकते हैं Nuclear fusion कितनी ऊर्जा पैदा कर सकता है। तो दोस्तों, इस प्रकार न्यूक्लियर फिजन और Nuclear fusion का उपयोग Nuclear Weapons में किया जाता है। अब मित्रों, हम बात करते हैं कि परमाणु बम कब बना और इसका पहला परीक्षण कब किया गया। 16 जुलाई 1945 को अमेरिका द्वारा न्यू मैक्सिको में परमाणु बम का परीक्षण किया गया और ये परमाणु परीक्षण वैज्ञानिक ओपेनहाइमर की देखरेख में हुई थी। ओपेनहाइमर ने जब इस विस्फोट को देखा तो उन्होंने कहा कि मैंने एक विध्वंस का हथियार बना दिया है और मैं स्वयं मृत्यु हूँ। इस विस्फोट में 19 किलो टन टीएनटी के बराबर ऊर्जा निकली थी, यानी 19 किलो टन टीएनटी का धमाका होगा तो जितनी ऊर्जा निकलेगी उतनी ऊर्जा इस धमाके में निकली थी और 300 मीटर का बड़ा गड्ढा बन गया था। इसके एक महीने बाद ही Hiroshima पर 6 अगस्त 1945 को और नागासाकी पर 9 अगस्त 1945 को परमाणु बमों का प्रयोग किया गया। Hiroshima में जिस परमाणु बम का प्रयोग किया गया था मित्रों, वो यूरेनियम 235 से बना हुआ था और ये बम अपने आकार में लंबा और पतला होने के कारण इसे लिटिल बॉय नाम दिया गया था। इस विस्फोट में 15,000 टीएनटी के बराबर ऊर्जा निकली थी। Hiroshima में जब ये बम गिरा दोस्तों, तो इसके पल भर में ही 70,000 लोग मारे गए और इसके रेडिएशन से आने वाले समय में 70,000 से और अधिक लोग मारे गए। नागासाकी में जो परमाणु बम गिराया गया था दोस्तों, वो अपने आकार के कारण, गोल मटोल होने के कारण उसका फैटमैन नाम दिया गया था। इस बम में मित्रों प्लूटोनियम दो सौ उनचालीस का यूज किया गया था, प्लूटोनियम 239 का यूज किया गया था। इसके धमाके से 21,000 टन टीएनटी के बराबर ऊर्जा निकली थी और 40,000 लोग पल भर में ही मारे गए थे और उसके कुछ देर बाद और अधिक 40,000 लोग मारे गए। और दोस्तों, इन दोनों बमों का प्रभाव वहाँ सालों साल तक रहा, बीसों साल तक रहा और इसके रेडिएशन से ना जाने और कितने लोग मारे गए, कितने लोग अपाहिज पैदा हो गए, कितनी पीढ़ियाँ बर्बाद हो गई। मित्रों, जब परमाणु बम कहीं गिराया जाता है, परमाणु बम का कहीं धमाका होता है, तो वहाँ का तापमान करोड़ों डिग्री सेल्सियस बढ़ जाता है। लोहे की बनी वस्तुएं भी पिघल जाती है, जमीन तबाह हो जाता है, इतना मलबा उठता है कि वो मलबा महीनों तक आसमान में रहता है और अंधेरा छा जाता है।
दोस्तों, इसकी आग से, इसकी तपिश से पल भर में पेड़ पौधे, जीव जंतु, जितनी भी सजीव और निर्जीव वस्तुएं हैं सब तबाह हो जाती है। आप इससे बचने के लिए कहीं भी छिप जाएं, नहीं बच सकते हैं। यदि आप बच भी गए तो इससे रेडी, इसके रेडिएशन से आपकी मौत हो जाएगी। इसके रेडिएशन से कैंसर जैसी खतरनाक बीमारियां हो जाती है और आने वाली कई पीढ़ियां अपाहिज, अंधे और लाचार पैदा होते हैं। मित्रों, रेड क्रॉस सोसाइटी द्वारा एक अनुमान लगाया गया है कि यदि परमाणु युद्ध हुआ तो जितने लोग परमाणु धमाके से मरेंगे वो तो मरेंगे ही, इसके बाद अरबों लोग भूखमरी के शिकार हो जाएंगे, क्योंकि ज़मीन बंजर हो जाएगा, प्रकृति जीने लायक नहीं रह जाएगी। दोस्तों, अब हम यहाँ देखते हैं कि दुनिया में किस देश के पास कितने परमाणु बम हैं। मित्रों, अमेरिका के पास 5428 परमाणु बम हैं, रूस के पास 5977 परमाणु बम है, चीन के पास 350 परमाणु बम है, फ्रांस के पास 290 परमाणु बम है, ब्रिटेन के पास 225 परमाणु बम है, पाकिस्तान के पास 165 परमाणु बम है, भारत के पास 160 परमाणु बम है, इजराइल के पास 90 परमाणु बम है और नॉर्थ कोरिया के पास 20 परमाणु। तो दोस्तों, ये परमाणु बम इतने ज़्यादा हैं, इतने ज़्यादा हैं कि हमारे संसार को तबाह करने के लिए काफ़ी हैं। दोस्तों, अब हम एक नज़र डालते हैं अभी वर्तमान में जो परमाणु बम है वो कितने ज़्यादा विध्वंसक हैं और ये किनके पास हैं। दोस्तों, जो आधुनिक परमाणु बम हैं उसके सामने Hiroshima और Nagasaki के बम बच्चे के समान हैं। अभी के परमाणु बम उससे साठ हजार गुना या हजारों गुना ज़्यादा ताकतवर है। रूस और अमेरिका के पास तो ऐसे ऐसे परमाणु बम हैं जो दुनिया को कितनी बार भी ख़त्म कर सकते हैं। उदाहरण के लिए अमेरिका के पास B eighty three hydrogen bomb है जो कि 1.2 मेगाटन के बराबर ऊर्जा पैदा कर सकता है और नागासाकी पर गिराए गए बम से ये 60 गुना ज़्यादा ताकतवर है। इसी प्रकार रूस के पास आर डी एस दो सौ बीस तसर बम है जो नागासाकी में गिराए गए बम से 5000 गुना ज़्यादा ताकतवर है। तो दोस्तों, हम देख सकते हैं कि विध्वंस के हथियार कितने ज़्यादा हैं और यदि परमाणु युद्ध होता है तो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं तो क्या होगा। अतः दोस्तों, विश्व बिरादरी से हम लोगों का या हमारा यही कहना है कि इन बमों को नष्ट कर दिया जाए और इनके स्थान पर इन ऊर्जा का सही ढंग से प्रयोग किया जाए ताकि आने वाली पीढ़ियाँ लाभान्वित हो। हमारे, हमारा दुनिया, हमारा संसार जिस प्रकार खुश है उसी प्रकार रहे और आगे फलता फूलता रहे, यही हमारी कामना है। तो जय हिंद, जय भारत दोस्तों, आज के video में इतना ही।